सभी दर्शकों को जय श्री कृष्ण, प्रणाम, नमस्कार। जन्म कुंडली में तीन बातों का सदैव ध्यान रखना है। जब जन्म कुंडली में हमें फलादेश लेना हो तो तीन लग्नों से जो लग्न बलवान हो उसके माध्यम से फलादेश लेना चाहिए। जैसे नंबर एक लग्न, नंबर दो सूर्य लग्न, नंबर तीन चंद्र लग्न। जब तीनों लग्नों के जो स्वामी है वह जिसमें जो अधिक बलवान हो उस लग्न के अनुसार जातक के जीवन में अधिकतम फलादेश सामने आता है। ऐसे में हमने आपके सामने एक नया जो सीरीज है, श्रृंखला है, आपको प्रस्तुत करने जा रहा हूं, देखना ध्यानपूर्वक। हमने लग्न का स्वामी बारह घरों में देखना है। नंबर एक, पहला कार्य क्या है? सूर्य को देखना है। सूर्य जब लग्न में हो तो जातक के जीवन में क्या प्रभाव होता है और सूर्य किस राशि के हैं लग्न में, इसका बड़ा महत्व होता है। दूसरी बात, लग्न का स्वामी बारह घरों में क्या प्रभाव देता है, आइए हमने ये कुंडली चक्र बनाया है उसके माध्यम से समझते हैं। ठीक है, आपको भी सहजता होगी, सरलता होगी। ये हमने लग्न लिया है सिंह लग्न। सिंह लग्न का स्वामी सूर्य होता है। आप वैसे कोई भी लग्न वाले हो सकते हैं। आपके लग्न में सूर्य किस राशि का है और किस राशि के हिसाब से आपको क्या फलादेश होगा, आइए इसे हम समझते हैं इस फलादेश के द्वारा। प्रथम भाव में सूर्य का होना जातक के अंदर स्वामी पने का अभिमान जागृत करता है। उग्र और गर्म मिजाज का होता है व्यक्ति। लग्न में बैठा हुआ सूर्य जातक के अंदर एक शासन सत्ता जाहिर करता है। ऐसा व्यक्ति दूसरों पर बड़ी जल्दी हावी हो जाता है। अपने को वह समझदार भी समझता है, होता भी समझदार है, परंतु लग्न में बैठे हुए सूर्य प्रायः जातक को केशहीन कर देते हैं। अब आप सोचेंगे कि हमारे बाल नहीं है, केशहीन है। सच बताऊं, बृहस्पति भी आदमी को गंजा करता है। मतलब गंजापन भी दो तरह का होता है, एक होता है बीच से गंजा होना, एक होता है शिखा के पास गंजा होना, एक होता है माथे के पास गंजा होना। जब जातक का बृहस्पति बलवान होगा और कहीं सूर्य पर दृष्टि पड़ रही होगी बृहस्पति की, तो जातक का मस्तक चौड़ा होगा और जातक का जो अगला भाग है वो केशहीन हो जाता है। ठीक है, अब चलिए हम चर्चा करते हैं इसका कद कैसा होगा। लग्न में जब सूर्य बैठेगा, हमने नोटिस करके रखा हुआ है सूत्रों को, लग्न में बैठे हुए सूर्य आदमी को क्रोधी, जिद्दी, लंबे कद वाला, क्रूर प्रकृति एवं क्षमा न करने वाला बनाते हैं। लग्नस्थ सूर्य नेत्र रोगी भी बनाते हैं। एक बात कहूं, सूर्य यदि सिंह राशि में है आपके लग्न में तो रात में कम दिखाई देगा, मतलब रतौंधिया एक रोग होता है, वो भी ऐसे जातक को हो जाता है। लग्नस्थ सूर्य नेत्र रोगी बनाता है। अपनी उच्च राशि मेष में लग्न के अंतर्गत यदि सूर्य स्थित हो तो जातक यशस्वी होता है, और सिंह राशि का सूर्य लग्न में हो तो जातक को मैं पुनः कहूंगा कि नेत्रहीनता, वो भी रात्रि में, रतौंधी रोग होता है। उच्च राशि के सूर्य पर किसी बलवान शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो जातक विद्वान होता है। मान लो सूर्य लग्न में है और बुध देखता हो, हालांकि देखेगा नहीं बुध क्योंकि बुध अगल बगल रहता है, बृहस्पति देखता हो तब भी जातक को विद्वान बनाता है। चंद्रमा देखता और चंद्रमा सूर्य से ज्यादा आंकड़े में हो, डिग्रियों पर हो, तो जातक को विनयी, विनय संपन्न, सुशील बनाता है और ऑफिसर बनाता है। चलिए, जन्म लग्न में यदि सूर्य तुला राशि के अंतर्गत बैठे हो, यहां तुला राशि यानी सेवन हो, तुला राशि का सूर्य अगर लग्नस्थ है तो जातक को, हालांकि तुला राशि में सूर्य नीच के हो जाते हैं, लेकिन शूरवीरता जरूर देते हैं। लेकिन जब तुला राशि के सूर्य लग्न में होंगे तो ऐसे जातक को ईर्ष्या बड़ी आएगी, दूसरों से जलन बड़ी करेगा और दरिद्री बना देगा। तुला राशि में सूर्य प्रतापी होगा, शूर होगा, झगड़े में बहुत आगे जल्दी भागेगा। इसका मतलब सूर्य अच्छा नहीं फल दे रहा। झगड़ेलू आदमी शांत नहीं, और शांत नहीं तो संपत्ति नहीं, विद्या नहीं, विनय नहीं। चलिए, लग्न में कर्क राशि का सूर्य होना, यानी फोर, जहां चार लिखा होता तो कर्क लग्न हो जाता। अगर कर्क लग्न का सूर्य प्रथम भाव में हो जाए तो जातक ज्ञान अर्जन तो खूब कर लेता है, लेकिन फिर कहूँगा कि उसे नेत्र में एक फूला रोग होता है, फूला रोग होने का डर रहता है। विपरीत फल होने से प्रथम भाव में सूर्य होने पर जातक बचपन में, यदि लग्न में है और विपरीत फल मिल रहा है तो जातक बचपन में रोगी होगा, जातक बचपन में परेशान होगा, ठीक है, और जातक प्रारब्धवादी होगा, भाग्यवादी होगा, और ऐसा व्यक्ति छोटे स्तर के लोगों का नौकर होता है, मतलब प्राइवेट जॉब, छोटे स्तर की जॉब वगैरह से मिलती है। और ये चीज है, उसमें आत्मिक और शारीरिक शक्ति प्रबल जरूर होगी, ठीक है। तो जातक की जन्म कुंडली में कर्क का सूर्य होना धनाढ्य बनाता है, मेरा ऐसा मानना है। ऐसा जातक नशे आदि से दूर रहने का प्रयास करता है, उच्च पदाधिकारियों के साथ जुड़ा रहता है और स्वयं भी उच्च पदाधिकारी होता है और लंबे समय तक राजकीय कार्य में संलग्न रहता है। आदमी, यह जो आदमी है, पिता और माता का धन विरासत में यदि नहीं भी प्राप्त हुआ इस व्यक्ति को, फिर भी संतान अपने संतान के लिए खूब धन कमा करके देता है। जब जाता है तो अपने संतान को धनाढ्य बनाकर जाता है। लग्न में बैठे हुए सूर्य यदि है तो ठीक है। <coughs> हरे कृष्ण। ऐसे व्यक्ति को यात्रा से बहुत लाभ प्राप्त होता है और पूर्ण यशस्वी कीर्तिमान होता है। अगर मकर राशि का सूर्य लग्न में है तो जातक को हृदय रोग, हार्ट पेशेंट बनाता है। मीन राशि का सूर्य अगर लग्न में है तो जातक को विपरीत लिंग के प्रति आसक्त करता है। यदि पुरुष है तो स्त्री के प्रति और स्त्री है तो पुरुष के प्रति। यदि लग्न में कन्या के अंतर्गत सूर्य बैठा हो तो जातक को संतान होती है, लेकिन कन्या संतान ज्यादा होती है। यह बात हो गई सूर्य की लग्न में। अब हम इस लग्नेश की चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, लग्नेश कहते हैं जो लग्न का स्वामी है। जैसे लग्न का स्वामी सूर्य है। अब सूर्य यदि लग्न में ही बैठा हो तब, ये हमने सूर्य बिठाया। ऐसी अवस्था में यहाँ का लग्नेश सूर्य है तो मैंने सूर्य बिठा दिया, लेकिन आपकी जन्म कुंडली में आपका लग्नेश अगर लग्न में बैठा है, कोई भी लग्न हो सकती है, तो इस प्रकार का फलादेश आपको देखने में आना चाहिए।
देखिए, विविध अवस्थाओं के अनुसार जातकों पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस उद्देश्य को लेकर के मैं आपको यह श्रृंखला दे रहा हूँ, जिसे आप भली प्रकार समझने का प्रयास करेंगे तो निश्चित ही आप समझ पाएंगे। लग्नेश अर्थात लग्न का स्वामी, जैसा कि यहां पर हमने सूर्य बिठा दिया, प्रथम भाव का स्वामी ग्रह लग्न भाव प्रथम भाव में ही हो तो जातक जीवन पर्यंत निरोग और बीमारियों से दूर रहेगा। लग्नेश अगर लग्न में ही हो तो मान, सम्मान, धन की उसे कमी नहीं रहती। लंबी आयु और तरह तरह के सुखों का उपभोग भी करता है। ऐसा जातक अपने कार्यों के कारण ख्याति भी अर्जित करता है। क्यों? क्योंकि लग्न का स्वामी लग्न में होना सेल्फ डिपेंड बनाता है जातक को। कुछ भी हो जाए जातक किसी के भरोसे नहीं रहता। हाँ, बशर्ते लग्नेश के ऊपर जो लग्न में बैठा है उस पर षष्ठेश, अष्टमेश, द्वादशेश की किसी प्रकार से भी कोई दृष्टि युति ना हो, या फिर उसके शत्रु ग्रह, जैसे मान लो सूर्य है, अब सूर्य के शत्रु शुक्र है, शनि है। अब शुक्र यदि यहां पर बैठ जाए साथ में तो निश्चित ही बदनामी और कलंक देगा। शनि यहां पर बैठ जाए तो भी निश्चित ही बदनामी और कलंक देगा, जातक के स्वभाव में कड़वाहट आएगी। ठीक है, तो इसलिए ऐसे जातक की आयु लंबी होती है अगर लग्नेश शुभ है तो। जातक साहसी, स्थल तथा राजा की भांति, ऐश्वर्य यानी जमीन जायदाद, स्थल का मतलब है जमीन जायदाद आदि, ऐश्वर्यशाली और लंबी आयु वाला होता है। अच्छे कार्यों में उसकी रुचि होती है, उस व्यक्ति को परिवार का पूर्ण सुख भी प्राप्त होता है जब लग्नेश लग्न में हो। अच्छा, यही लग्नेश हम द्वितीय भाव में ले चलते हैं। द्वितीय भाव यहां से हम इसे मिटाएं या ना मिटाएं तो भी आपको समझना होगा आपके लग्न का स्वामी धन भाव में होने से क्या प्रतिफल देता है। मैं पेन का जो वो है ना वो चेंज कर देता हूं कलर, ताकि आपको स्पष्ट रूप से थोड़ा दिखे। वैसे बोर्ड बहुत छोटा है, ठीक है। अब ये लग्नेश हो गया। आपका लग्नेश क्या है आपको देख रहा है। मैंने पहले वीडियो दिया है, लेकिन वो मैंने चार्ट के अनुसार आपको नहीं बताया था, अब चार्ट के अनुसार आपको बता रहा हूँ। लग्न का स्वामी दूसरे घर में बैठ करके क्या दर्शाता है? जातक अपने कुटुंबी जनों के साथ घुल मिल करके रहेगा या फिर कड़वाहट के साथ? ये तो डिपेंड करता है द्वितीय भाव किस राशि का है। जैसे द्वितीय भाव में कन्या राशि है, तो कन्या राशि चूँकि सूर्य के साथ बुध की मित्रता है, तो हालाँकि सूर्य बुध को सम समझते हैं, न मित्र न शत्रु, पर बुध सूर्य को मित्र समझते हैं, तो इसलिए यहाँ पर बैठ करके यह सूर्य अच्छा फल प्रदान करेगा। लग्नेश होने के नाते आपको यह जरूर देखना है कि लग्नेश द्वितीय भाव में बैठा है तो किस अवस्था में बैठा है। निश्चित ही ऐसा व्यक्ति अपने कुटुंबीजनों के प्रति आसक्त कहो या विनम्र कहो या कर्म yogi कहो, ऐसा जातक अपने कुटुंबी जनों के लिए शुभता की तरफ ले जाएगा। कुटुंबियों को, परिवार को, माता पिता, बहन भाई सब मिलकर के, रिश्तेदारों को मिलाकर के कुटुंब कई बार बनता है। इसलिए द्वितीय स्थान पर लग्नेश का होना जातक को निश्चित ही ननिहाल पक्ष से भी लाभ दिलाएगा और जातक का बड़े मामा के साथ और बड़ी मौसी के साथ बड़ा लगाव होगा, I think. अच्छा, अब इस लग्नेश को हम ना मिटा करके आपको यह देख लेना है कि ये लग्नेश, अब हम सूर्य ही यहाँ पर है तो यहाँ सूर्य को बिठा देते हैं। जब लग्नेश तृतीय भाव में चला जाए, तृतीय भाव है क्या? मित्रों का है, जातक के छोटे भाई बहनों का है, जातक के हवाई यात्रा इत्यादि कितनी होगी इसका है, और तृतीय भाव जातक की भुजा शक्ति है। तृतीय भाव जातक के ससुराल पक्ष से जो साढ़ू और सरहज का भी है। इसलिए मां के मां के घर से ठीक द्वादश स्थान पर यहां बैठा हुआ ग्रह मां के स्वास्थ्य में भी अनुकूल और प्रतिकूल प्रभाव डालता रहेगा, यह ध्यान रखना। चलिए, हमने यहाँ पर लग्नेश को तीसरे घर में देखा। अब लग्नेश अगर तीसरे घर में होगा तो तीसरे घर में होने के कारण मित्र, कुटुंबी, सहयोगी, इन सबके साथ अच्छा तृतीय तृतीय स्थान पर होने से जातक को पराक्रमी साहसी बनाएगा, अपने मित्र कुटुंबियों से घिरा रह करके मित्र कुटुंबियों से स्नेह दिलाएगा। ऐसा जातक धर्म कार्यों में, दान पुण्य कार्य में बहुत यकीन रखता है। और लग्नेश अगर निर्बल हो तीसरे घर में, पापाक्रांत हो, जैसे इस पर सूर्य पर राहु देख ले, ठीक है, तो पापाक्रांत हो जाएगा। ठीक है, शनि की दृष्टि पड़ जाए पापाक्रांत हो जाएगा, शुक्र की स्थिति आ जाए तो पापाक्रांत हो गया, मान लीजिए। अब यहाँ पर फिर लग्नेश दब जाएगा। जब लग्नेश तीसरे घर के स्वामी के साथ मित्रता वाला भाव नहीं रखेगा तो जातक को निश्चित ही अपने भाई बंधु कुटुंबियों के साथ द्वेष भाव, विरोधाभास का सामना करना पड़ेगा और जातक को यात्राओं से हानि होगी, जातक को बल पराक्रम में भी नुकसान होगा। सहज भाव पर शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो जातक आजीवन स्वयं अपने बाहुबल से, अपनी शक्ति से खुद धन कमाता है। लग्नेश चौथे घर में, मैं पहले कह चुका हूं, मिटाऊंगा नहीं क्योंकि मिटाने में लगता है समय और मुझे आपका समय बचाना है। यह लग्नेश है, चौथे घर में आ जाए। चौथे घर में जिन लोगों का लग्नेश है, याद रखिए, यदि चौथे घर में बैठा हुआ लग्नेश शनि आदि है तो शायद इतना सुख तो नहीं देगा मां का, धन संपत्ति का सुख देगा। लेकिन लग्नेश यदि शुभ है, चंद्रमा के यहाँ का कारक चौथे घर का चंद्रमा है, ठीक है, शुक्र बुध इत्यादि यहाँ पर शुभ फल देते हैं। यदि शुक्र बुध चंद्रमा इत्यादि की राशि है और लग्नेश यहाँ आकर बैठ गया है, बसरते मान लो आ, मंगल भी हो जाएगा तो लाभ देगा, नुकसान नहीं देगा, परंतु मंगल पापस पापिष्ट होगा तो जातक को मातृ पक्ष का कष्ट होगा, घर में लड़ाई झगड़े कलह का वातावरण बना रहेगा। ठीक है, चतुर्थ भाव में लग्नेश होना जातक अपने माता पिता की सेवा करने वाला कहा जाएगा। बहुत काल तक अपने माता पिता का सुख भोगता है, उसको वाहन सुख की प्राप्ति भी होती है। ऐसा जातक राज्य सेवा में हो तो उसके उच्च अधिकार पाने के योग बन जाते हैं और इस व्यक्ति के उच्च अधिकारी इससे बहुत प्रसन्न रहते हैं, आनंदमय जीवन व्यतीत करता है। ऐसा जातक किसी भी प्रकार के अभाव से रहित होता है। लग्नेश अगर चतुर्थ भाव में होता है, यदि लग्नेश चतुर्थेश पापाक्रांत, लग्नेश चतुर्थ भाव में हो और चतुर्थेश पाप ग्रहों से पीड़ित हो, चतुर्थ भाव पर पाप पापी ग्रह की दृष्टि हो, तो इन जितने फलों की मैंने शुभता बताई है वही फल अशुभता में बदल जाएंगे। नहीं तो यहाँ का स्वामी लग्नेश चतुर्थ घर में होकर के वाहन, मकान, जायदाद, मां का सुख इत्यादि जरूर बढ़ाएगा। चलिए अब लग्नेश को हम आपके सामने पंचम भाव में लेकर आते हैं। पंचम भाव लग्नेश, यहां हमने सूर्य को रखा हुआ है, आपका लग्नेश कोई भी हो। लग्नेश अगर पंचम भाव में हो, पंचम भाव है क्या? विद्या भी है, पंचम भाव पुत्र भी है। पंचम भाव अचानक धन लाभ का भी है और इष्ट देवता का भी है, उदर का भी है। पंचम भाव में बैठा हुआ लग्नेश शुभ होगा तो निश्चित बात है कि जातक को संतान अच्छी मिलेगी। त्यागी वृत्ति वाला जातक होगा, स्वयं स्वयं सत्कर्म करने वाला, अपने बच्चों को भी अच्छी शिक्षा और संस्कार देने वाला। ऐसे जातक को धर्म पारायण और विख्यात यानी फेमस संतानों की प्राप्ति होती है। लग्नेश पंचम में शुभ होगा तो ऐसा जातक क्षमाशील होगा, स्वाभिमानी होगा और अधिकतर विद्या पढ़ने में बहुत रुचि रखेगा। I think अपनी धुन का पक्का होता है, जिस बात को दृढ़ बैठा ले, विचार कर ले, उस बात को करके छोड़ता है। ईश्वर की भक्ति में भी ऐसा व्यक्ति संलग्न होता, बशर्ते लग्नेश पापाक्रांत ना हो तो। यदि पंचमेश पंचम भाव, पंचमेश और पंचम भाव, यहाँ का स्वामी जैसे बृहस्पति है, अगर वो पंचमेश हो गया, अगर वो पाप प्रभाव में है तो यहाँ आकर सूर्य लग्नेश कुछ अच्छा फल कम देगा। ठीक है, पंचम भाव में राहु केतु जैसे ग्रह, शनि जैसे ग्रह, मंगल जैसे ग्रह इत्यादि हो जाएं तो भी नुकसान देंगे। अब पंचमेश के ऊपर डिपेंड करता है, अगर लग्नेश पंचम भाव में है तो सब कुछ देगा, लेकिन अगर पंचमेश सही नहीं बैठा है तो अल्प विद्या, अल्प धन, अल्प संतान, संतान के कारण कष्ट भी सहना पड़ता है। ठीक है, चलिए लग्नेश पंचम में बैठ करके प्रेम भाव का भी द्योतक है। ठीक, चलते हैं छठे भाव में। अगर आपका लग्नेश छठे भाव में आ जाए, छठा भाव प्रायः यहां पर बैठे हुए क्रूर ग्रह, पाप ग्रह फलित होते हैं अच्छे। सौम्य ग्रह यदि है, आपका लग्नेश चंद्रमा हो गया, छठे घर में बैठ जाए तो निश्चित बात है कि आपके पीछे दुश्मन, शत्रु इत्यादि लगे होंगे। ठीक है, और शुक्र हो जाए छठे घर में बैठ के कलंक और बदनामी देंगे। तो इस प्रकार से आपको देखना है आपका लग्नेश कौन सा है। अब चूंकि यहाँ सूर्य है तो सूर्य छठे घर में आकर नुकसान नहीं करेंगे, लेकिन अगर लग्नेश छठे घर में है तो जातक को पुष्ट भी बनाएंगे, संतुष्ट भी बनाएंगे, निरोगी भी बनाएंगे, धन भूमि की प्राप्ति भी करवाएंगे, ननिहाल पक्ष छोटी मौसी और छोटे मामा से भी लाभ करवाएंगे। ऐसा जातक शत्रुओं के ऊपर हैवी होता है। ठीक है, क्योंकि छठा घर प्रतिद्वंदिता का भी है।
हम्म, किसी के साथ कंपटीशन हो तो छठा घर मजबूत हो अगर, तो ऐसा व्यक्ति कंपटीशन में आगे बढ़ता है। छठा घर आदमी को प्रतिरोधक क्षमता और क्षमता देता है। ठीक, अब छठे घर में यदि लग्न का स्वामी है तो निश्चित बात है कि जातक को शुभ होने पर ननिहाल पक्ष से धन लाभ, मौसी पक्ष से लाभ देता है और तमाम सारे सुख भुगवाता है। रोग और शत्रु यदि छठे भाव में बैठे हुए लग्नेश पर कोई पाप प्रभाव हो जाए, कमजोर पड़ जाए लग्नेश, तो रोग और शत्रु जिंदगी भर पीछा नहीं छोड़ेंगे। ऐसा व्यक्ति निश्चित ही रोगी और परेशान जिंदगी भर रहेगा। ठीक, चलिए लग्नेश को हम जाया भाव में ले चलते हैं। जाया भाव क्या है? सातवां घर है। सातवां घर पत्नी के भाव को जाया भाव कहा जाता है। यहां से हम देखते हैं व्यापार, वो भी किसी के साथ संगठन में, इसलिए संगठित कार्य को, पार्टनरशिप को भी यहां से आप देख सकते हैं। लग्नेश सप्तम भाव में बैठा हो तो ऐसा जातक अपनी स्त्री का प्रिय होता है, दूसरे स्त्रियों में उसकी आसक्ति नहीं होती, बशर्ते शुभ हो तो। कभी-कभी लग्नेश सप्तम भाव में बैठ करके एक चीज जरूर करता है, भोगमय वृत्ति बनाता है। यानी वो स्त्री है तो पुरुष और पुरुष है तो स्त्री के प्रति बड़ा आसक्त करता है। सप्तम भाव में गया हुआ लग्नेश तेजस्वी और शील स्वभाव वाला बनाएगा, पत्नी परायण और पत्नी खुद पति परायण होती है, सुशीला, लावण्यमयी और सुंदर मिलती है। ठीक है, अब लग्नेश अगर सप्तम भाव में है तो ऐसी अवस्था में हमने सूत्रों को जो नोटिस किया है, बुरा होने पर अपने पत्नी के साथ जीवन में परेशानियां झेलना पड़ेगा उसको। हमने तो देखा है सप्तम भाव अगर छठे घर में चला जाए, सप्तम भाव का स्वामी अष्टम घर में चला जाए, तो जातक का छठे घर में आने से सप्तमेश को अपनी पत्नी के साथ ही कोर्ट केस चल जाता है। अष्टम भाव में चला जाए सप्तमेश तो पत्नी की आयु को कम कर देता है। लग्नेश जाया भाव में सप्तम भाव में अगर शुभ है तो अच्छा फल देगा, नहीं तो अपने जीवन सहचरी का वियोग यानी पत्नी का वियोग सहना पड़ता है। ऐसा जातक व्यवसाय में रहकर धन ऐश्वर्य से संपन्न जरूर हो सकता है, तमाम तरह के विविध भोगों को प्राप्त भी कर सकता है, और ऐसा जातक भ्रमण बहुत करेगा, घुमक्कड़ प्रकृति का बहुत होगा। लग्न का स्वामी अगर सप्तम भाव में चला जाए, अब लग्न का स्वामी अष्टम में जाने पर क्या करता है?
चूंकि हमने सूर्य को यहां लिया हुआ है, लग्नेश अष्टम में जाएगा तो शुभ होने पर जातक को अनुसंधान करने वाला, वैज्ञानिक टाइप का बनाएगा, एकांत प्रिय बनाएगा, एकांत सेवी बनाएगा। अप्रिय और बुरे प्रभाव में यदि अष्टम भाव में चला गया हो लग्नेश तो जातक महा आलसी होता है, बोलने की तमीज नहीं होती है, उसकी वे ऑफ टॉकिंग बड़ी ही डर्टी टाइप की होती है, गाली गलौच इत्यादि करने वाली। अब अष्टम में गया हुआ जातक का लग्नेश दीर्घायु बनाएगा, शुभ होगा तो, नहीं तो दीर्घायु की जगह अल्पायु कर देगा अष्टम में बैठा हुआ, क्योंकि अष्टम मृत्यु स्थान है। बहुत ध्यानपूर्वक से समझिएगा। अष्टम में बैठा हुआ लग्नेश जातक को कंजूस बना देता है। सूत्रात्मक तरीके से चलते हैं। धन संचय करने में ही ऐसा व्यक्ति, जिन लोगों को मैंने देखा है लग्नेश अष्टम में हो तो जिंदगी भर पैसा इकट्ठा करने के चक्कर में वो अपने रिश्ते भी गंवा देते हैं, धन ही उसका सब कुछ होता है। ऐसे जातक को ऐसे विचार उसे अन्य लोगों से अलग कर देते हैं, धन कमाने की धुन। अष्टम भाव और अष्टमेश शुभ ग्रहों के दृष्टि में हो तो जातक समझदार, बुद्धिमान, जैसे यहां अष्टम का स्वामी बृहस्पति है, वो शुभ होगा तो जातक बुद्धिमान समझदार होगा, अशुभ होगा तो जातक निकम्मा, निठल्ला, उतना ही ना समझ होगा। शुभ होने पर जातक को धन, भूमिगत धन मिलता है, जो जमीन में गड़ा हुआ धन है वो मिलता है। सट्टा, लॉटरी अचानक इस व्यक्ति को प्राप्त होती है जब अष्टमेश शुभ हो तो। धनी बनने का स्वप्न ये जरूर लेता रहता है। और ये व्यक्ति एक चीज है, लग्नेश अष्टम में हो तो दूसरी स्त्रियों के प्रति बड़ा आसक्त होता है। चर्चा मैंने कई बार की है, लेकिन बार-बार हमने आपको चार्ट नहीं दिया। इस बार आपको हम चार्ट दे रहे हैं ताकि हमारे सभी दर्शकों को समझ में आ सके। इसलिए हम इस लग्नेश को लेकर चलते हैं अब नवम भाव में। नवम भाव क्या है? कुल परंपरा है। जातक के माता पिता के माता पिता, गुरु धर्म स्थान, विद्या धर्म विद्या, संस्कार संस्कृति को दर्शाता है। नवमेश शुभ हो तो जातक के पास निश्चित ही भाग्य और धर्म साथ रहेगा जीवन भर। हालांकि लग्न का स्वामी अगर नवम में चला जाए, एक मूल त्रिकोण का स्वामी मूल त्रिकोण में चला जाए तो निश्चित ही उसे राजयोग भी मिल जाता है। धन वैभव के अलावा संसार में यश कीर्ति फेमस होने में भी सहयोग देता है।
लग्नेश नवम में होने पर जातक को अपने माता पिता और गुरुजनों के साथ बड़ा स्नेह, लालित्य प्राप्त होता है, स्नेह प्राप्त होता है। बड़े अच्छे मित्र होते हैं, वो भी धर्म अनुकूल मित्र होते हैं। बड़े बड़े विद्वान उनके साथ इनकी आपसी सहमति, विद्वानों के साथ बैठक, अधिकारियों के साथ मेलजोल इनका बढ़िया होता है। क्षमाशील, तेजस्वी, धर्मात्मा, पराक्रम, ये सब कुछ देगा। लग्नेश नवम में हो जाना माने मूल त्रिकोण का स्वामी भी है लग्नेश, और एक मूल त्रिकोण में आकर बैठ जाना राज्य योग पैदा कर देता है। यदि लग्नेश और नवमेश भी कहीं स्थित हो जाएं तो निश्चित ही व्यक्ति गरीब घर में भी पैदा हो तो बहुत बड़ा आदमी बनेगा। ये बात हो गई नवम भाव में। अब नवम भाव के बाद हम जातक के लग्नेश को लेकर चलते हैं दसम भाव में। ध्यानपूर्वक समझें, यह लग्न का स्वामी हमने बारह घरों में लेकर जाना, दस घर तक, नौ घर तक आ गए। दसवें घर के बारे में आपको समझना है। दसवां घर क्या है? कर्म है, पिता है, दसवां घर। अभी मैंने कहा कि नवा घर पिता है, नवा घर पिता का पिता और पिता, इन सबके बारे में बताता है, कुल परंपरा को बताता है। लेकिन यहां से पिता के कर्मों के बारे में पता लगता है और आपके कर्मों के बारे में पता लगता है। मां के घर से ठीक सातवां घर दसवां घर पड़ता है। यहां पर बैठे हुए ग्रह का प्रभाव मां के घर पर पड़ेगा। यहां का स्वामी मां के ऊपर प्रतिकूल स्थिति डालेगा, मां के जीवन को नुकसान की तरफ ले जाएगा। यहां पर बैठा हुआ यानी दसवें घर में और ग्यारहवें घर में बैठा हुआ ग्रह मां के आयु का द्योतक होता है। बड़े भाई की आयु का द्योतक ग्यारहवें घर में बैठा हुआ ग्रह होता है। ठीक है, कैसा है बड़ा भाई, कैसा है उसका स्वभाव, इन सब चीजों का द्योतक होता है ग्यारहवां घर। अब यदि लग्नेश दसम भाव में हो तो जातक अपने माता पिता का भक्त होगा। गुरु और देवता के लिए उसके मन में अपार श्रद्धा तो होगी ही होगी। निश्चित ही जातक को राज्य कर्मचारी होना चाहिए, राजयोग बना देगा। लग्नेश कर्म भाव में चला जाएगा, शुभ होने पर राजयोग बना देगा। समाज में उसकी ख्याति बढ़ती है। लेखन जोखन में ऐसा व्यक्ति बड़ा एक्सपर्ट होगा, राइटिंग भी उसकी अच्छी होगी और राज्य पक्ष से इसको लाभ मिलता ही मिलता है। सुशील, पांडित्य, भाग्यशाली, इन सभी गुणों की प्राप्ति से होगी। भाग्य ही उसका साथ देता है और वो आनंद में जीवन यापन करता रहता है, विविध भोगों को भोग करता है। लेकिन अगर यहाँ पर जो दसवेश है यानी कर्मेश जैसे शुक्र है, यदि शुक्र अष्टम चला जाए, छठे चला जाए, द्वादश में चला जाए, जिंदगी भर ये कमाते कमाते मर जाएगा, पैसा नहीं इकट्ठा कर पाएगा। जिंदगी भर पिता के साथ अच्छे कर्म करता करता रह जाएगा, लेकिन पिता के साथ विचार नहीं मिलेंगे। और यहाँ का स्वामी यहाँ आ जाना मतलब मातृ पक्ष से भी शत्रुता रहोगी, माँ के साथ भी विचार नहीं मिलेंगे। यहाँ का स्वामी यहाँ आ जाए तो पिता के साथ शत्रुता होगी, विचार नहीं मिलेंगे। यह तो बात हम आगे चर्चा करेंगे, अभी हम लग्नेश की ही चर्चा कर रहे हैं। अब लग्नेश को हम दसम भाव में देख करके इतना जान सकते हैं कि जातक का अपने पिता के साथ बड़ा प्रेम होगा, जातक पिता के अनुकूल कर्म करने वाला। यदि दसमेश यानी कर्मेश और लग्नेश में से लग्नेश बली हो तो जातक अपने पिता से भी श्रेष्ठ आचार विचार वाला होगा। यदि कर्मेश बली होगा तो जातक अपने पिता के अधीन रह करके आगे बढ़ेगा। अब आपको देखना है कि आपका कर्मेश बड़ा है या लग्नेश, ये दोनों को देखना है। जैसे यहाँ कर्मेश है शुक्र और यहाँ लग्नेश है सूर्य। अब सूर्य और शुक्र में बलवान कौन है? यदि शुक्र बलवान हुआ तो पिता गुणवान होगा, यदि सूर्य बलवान है तो पिता से अधिक पुत्र गुणवान होगा। ठीक है, इसे समझने के लिए हम आगे के सीरीज में चर्चा करते रहेंगे। फिलहाल आपको ध्यानपूर्वक इसे समझना है। अब ग्यारहवें घर में हम लेकर चलते हैं, लग्न के स्वामी को ग्यारहवें घर में यानी आमदनी के भाव में लेकर चलते हैं। आमदनी के भाव में बैठा हुआ सूर्य डिपेंड करता है कि इसके बड़े भाई कैसे होंगे। बड़े भाई के स्वामी यदि अष्टम छठे द्वादश घर में बैठे होंगे तो सुख नहीं होगा, लेकिन ऐसा जातक अपने बड़े भाई के लिए प्राण अर्पण करेगा, ऐसा जातक अपने भाई के लिए, बहन के लिए समाज में ऊंचा उठाने का प्रयास करेगा, अपना सबको समर्पित करेगा। परंतु यहां का एक चीज और हम बताएं, यदि एकादशेश यानी कि आय का मालिक बुध है, जैसे यहां पर बुध और सूर्य यहां मित्र हो गए। अब बुध यदि शुभ ग्रह में शुभ स्थान में बैठा होगा तो निश्चित ही बड़े भाई का सुख इस व्यक्ति को प्राप्त होगा। लग्नेश आय भाव में बैठ करके जातक को धन, पुत्र इस सब देगा, वाहन इत्यादि सब देगा। ठीक है, पराक्रमी, तेजस्वी, विवेकशील होगा, परिश्रम करने से जी नहीं चुराता, पुत्रों के कारण भी उसे ख्याति प्राप्त होती है। ऐसे जातक के मित्रों की संख्या बहुत होती है। जीवन में उसे किसी भी प्रकार का भाव नहीं होता। ग्यारहवें घर में बैठा हुआ जो ग्रह है वह जातक को निश्चित ही बड़े ऑफिसरों के साथ मैं पैचअप करवाता है। जब लग्नेश ग्यारहवें घर में बैठा होगा तो निश्चित ही ऐसे व्यक्ति का बड़े-बड़े ऑफिसर के साथ तालमेल होगा और अच्छे मित्र होंगे उसके।
छोटी सोच नहीं होगी। लग्नेश को हम बारहवें घर में लेकर चलें और देखें, बारहवां घर व्यय है, क्षय है, भोग है। यदि लगन का स्वामी बारहवें घर में बैठ जाए तो शुभ और अशुभ दोनों पर चर्चा करनी चाहिए। लग्नेश शुभ अवस्था में बारहवें घर में बैठा होगा तो जातक नाजायज खर्चा नहीं करेगा, जायज खर्चा करेगा, धर्मनिष्ठ होकर खर्चा करेगा, पाप में पैसा नहीं लगाएगा, दान करेगा, धर्म करेगा, यज्ञ करेगा, कुआं बावड़ी और अशिक्षित बच्चों को शिक्षा इत्यादि दिलाएगा। निश्चित बात है, ब्राह्मणों और देवताओं पर अपना धन व्यय करेगा ये। लेकिन लग्नेश यदि पापाक्रांत हुआ, शुक्र जैसे ग्रहों के साथ लग्नेश कहीं बाहर बारहवें घर में बैठ जाए तो लग्नेश दब जाएगा। ऐसी अवस्था में जातक को भोगी बना देगा, सेक्सी बना देगा, सेक्स लाइफ उसको अच्छी लगेगी। यदि लग्नेश व्यय भाव में हो तो जातक अपने देश को छोड़ करके परदेश में रहता है, विदेश में रहता है। अपने परिवार और रिश्तेदारों से बैर इसका विरोध इसका रहता है। अपने कार्यों में प्रायः यह व्यक्ति बहुत असफलता प्राप्त करता है। ऐसा जातक बातचीत करने में चतुर और यात्रा में जीवन यापन करने वाला होता है। यदि द्वादशेश भाग्य में बैठ जाए और लग्नेश द्वादश भाव में बैठ जाए तो ऐसा जातक अपने व्यय को भाग्य में बदल देगा, अपने खर्च के माध्यम से भाग्य को प्रबुद्ध करेगा, उसका जो परलोक है वो शुद्ध हो जाएगा। लग्नेश द्वादश भाव में होगा और द्वादशेश नवम भाव में होगा। तो ये चर्चा फिर हम आगे करेंगे, लेकिन आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। इसलिए हमने आपको इस फलादेश के बारे में जो समझाया बताया, उसके बाद आप वीडियो देखने के बाद हमें कमेंट करेंगे। मेरा जो उद्देश्य है वो ये है कि आपको फलादेश मजबूत प्राप्त हो और उसके लिए हम भरसक प्रयास करते रहेंगे, पुनरावृत्ति करते रहेंगे, हर वीडियो में कुछ नया आपको देंगे और इस नएपन को समझने के लिए आप सदैव हर वीडियो को ध्यानपूर्वक देखेंगे तो समझ पाएंगे कि कुछ पुराना है, कुछ पुराणिक है। ठीक, लेते हैं विदा। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।